मीर हासिल का खूबसूरत पैलेस हर तरफ से गुलाब के फूलों की खुशबू से महक रहा था। शीशे जैसे दिखते जीनों से मुंसलिक दो दूसरी मंजिल का सफ़ेद फर्श सुरख फूलों की कितार से ढका हुआ था, जो मास्टर बेडरूम के सामने जाकर रुकती थी। सफ़ेद लकड़ी के दरवाजे से अंदर झांको तो हर शय सफ़ेद नज़र आती थी। सफ़ेद फर्नीचर, सफ़ेद कालीन, सफ़ेद रेशमी पर्दे, सामने की दीवार से निसब ज़मीन पर तिरछा रखा वाइट मिरर, जिसके अतराफ तो सफ़ेदी से ढके थे, जबकि बीच में कदावर गोल आईना था। हर शय सफ़ेद थी, शफाफ सी, जिनमें दो वजूद नुमाया थे। सफ़ेद सिल्क की बेडशीट पर लहंगा समेटती रमल और इसके सामने घुटना मोड़कर बैठा वो जो अपनी सल्तनत का शहज़ादा था, जो अपनी शहज़ादी को पूरी शान से अपनी सल्तनत में ले आया था। वो नज़रें झुकाए बैठी थी। दिल था कि ज़ोरों से धड़कता जा रहा था। इसका ये रूप देखता वो गिरदो पेश फरामोश कर बैठा था। मंजर में बस वो थी जिसके लब आज साकित थे, जिसकी नाक में पहनी नत इसके दिल को अजीब तरह से अपनी ओर खींच रही थी। हाँ, ये सिंगार इसी के लिए ही तो था। आपकी खूबसूरती को सराहने के लिए अल्फाज माजरत करके हैं। आहिस्ता से इसकी नत को छूता हुआ हौले से मुस्कुराया था। इसके हाथ का लम्स चेहरे पर महसूस करते हुए खुद में सिमटी थी। आपके लिए अदना सा तोहफ़ा। जेब से मुस्ततील शक्ल का बॉक्स निकालते इसने रमल की जानिब बढ़ाया, जिसे वह कुछ सेकंड बाद थाम गई। बॉक्स खोलते इसकी आंखों में सताइश उभरी थी। बारीक सी चेन थी जिसमें तीन नन्हे हीरे परोए परोए गए थे। इनकी चमक आंखों को हैरान कर रही थी। Thank you. वो एक पल को झुकी, पलकें उठाकर कहती फिर से पलकें झुका गई। मैं चेंज करना चाहती हूँ, वो ज़रा झिझक कर बोली। जाने इसका क्या रद्द अमल हो। वो उठ खड़ा हुआ, जिस पर रमल ने फ़ौरन इसे देखा। चेंजिंग रूम में आपके कपड़े और दूसरा सामान मौजूद है। आप फ्रेश हो जाएं, मैं खाने के लिए कुछ लाता हूँ। यकीनन आपको भूख लग रही होगी। बगैर बुरा मनाए वो नरम लहजे में बोला, जिस पर रमल ने शुक्र का सांस लिया। नहीं, मुझे भूख नहीं है। इसे देखकर इनकार करती वो लहंगा संभाल कर उठ खड़ी हुई। वो सर को हम देता रूम से बाहर चला गया ताकि वो रिलैक्स हो सके। रमल ने सख्ती से आंखें मीची। इसे वाकई भूख लग रही थी, लेकिन इसने मना कर दिया। आखिर हो क्या रहा है मुझे? क्यों घबरा रही हूँ इसकी मौजूदगी में? खुद को कोसती वो कमरे से मुंसलिक चेंजिंग रूम में चली गई। करीब बीस मिनट बाद वो ब्लैक सिल्क की ट्राउज़र शर्ट पर ब्लैक लॉन्ग स्वेटर पहने सीने पर हाथ लपेटे बाहर आई। इसके बाल खुले हुए थे, जिन्हें वो जूड़े में लपेटने के लिए अपने पर्स में रखे हेयर क्लिपर को निकालने के इरादे से बाहर आई थी। जब मीर को कमरे के वस्त में अपनी जानिब पुश्त करके खड़े पाकर इसे ब्रेक लगा। वो भी ब्लैक टी शर्ट और ट्राउज़र पहने हुए था।
कमरे में हीटर के पास हरारत थी, जिसके सबब इसे सर्दी महसूस नहीं हो रही थी। वो इसे अपने पीछे पाकर पलटा था। इसे पहली बार यूं बगैर दुपट्टे के देखकर वो मबूहत हुआ था। धीरे धीरे वो इसकी जानिब बढ़ने लगा था। वो सराहत से पलटी थी। इसके हर बढ़ते कदम के साथ दिल की धड़कन भी सवा होने लगी थी। वो इसकी पुश्त पर चंद इंच के फासले पर आ खड़ा हुआ था। धीरे से बाजू इसकी कमर के गिर्द बांधते वो इसके रेशमी स्याह बालों में चेहरा छुपा गया। वो साकत सी हुई थी इसकी कुर्बत पर। दिल यूं था जैसे पसलियाँ तोड़कर बाहर निकल आएगा। बहुत शिद्दत से इंतज़ार किया था दिल ने इस लम्हे का, जब मैं पूरे हक से आपकी महक सांसों में उतार सकूं। दिल को जैसे यकीन नहीं आ रहा मेरी मोहब्बत मेरी बाहों के हसार में है। कुर्ब मोहब्बत ऐसा सुकून दिल है जिसे अल्फाज में बयान नहीं कर सकता। हाथों की गिरफ्त मजबूत करता वो इसकी गर्दन में चेहरा छुपाने लगा था। वो सहम गई थी इसके पुरशिद्दत अंदाज पर। मीर, टूटी फूटी आवाज़ में इसके लबों से इसका नाम जुदा हुआ था। वो तड़प उठा था इसकी रूहान सी आवाज़ पर। इसके लबों से महज इसका नाम अदा होता तो वो कुर्बान जाता, मगर ये लहजा था जिसने मीर हासिल को बेचैन किया था। इसने दो कदम पीछे हटती रमल का रुख अपनी जानिब किया तो इसकी काली आंखों में तैरता पानी देखकर साकित हुआ था। रमल, आप रो क्यों रही हैं? इसका हाथ थाम कर इसे करीबी सोफे पर बिठाकर वो पंजों के बल इसके सामने बैठा। I don't know, मेरा दिल बहुत घबरा रहा है। वो गाल पर लड़कते आंसू साफ करती शर्मिंदा सी बोली। मीर को चंद सेकंड लगे थे समझने में। वो इसकी कुर्बत से घबरा रही थी। हमेशा वो जिन्स मुखालिफ से एक फासले पर रही थी। अब यूं इसे करीब पाकर वो घबराने लगी थी। It's okay, everything is okay. Ramal मेरी तरफ देखें। वो इसकी ठोड़ी तले उंगली रखता इसका झुका चेहरा उठा गया। दोनों की नज़रें मिली थी। मैं दो औरतों की आंखों में आंसू बर्दाश्त नहीं कर सकता, कभी नहीं, कहता हुआ वो रुका था, जिस पर वो सवालिया नज़रों से इसे देखने लगी। एक आप हैं, दूसरी मेरी माँ, वो भी बहुत मजबूत थी आपकी तरह। खैर रमल, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप पहले मुझे जान लें अच्छी तरह। मैं ज़बरदस्ती ताल्लुक़ बनाने का कायल नहीं हूँ। इसे यूं ही खामोश बैठा देखकर वो गहरी सांस लेता उठ खड़ा हुआ। तुम नाराज़ हो मुझसे? इसके मुकाबिल खड़ी होती वो लब काटती बोली थी। वो मुस्कुराहट दबा गया। इसका ये रूप देखकर इसके देखने से पहले ही वो चेहरा संजीदा कर गया। हम हूँ नाराज़, लेकिन इससे क्या होता है? मोहब्बत तो मुझे आपसे है, आपको थोड़ी मुझसे।
धीमे लहजे में कहता वो रुख बदल गया। अल्फाज और लहजे के बरक्स इसके तासुरात में मुस्कान घुली थी, जबकि शहद रंग आंखों में महफूज तासुर था। तुम ऐसे क्यों कह रही हो? देखो प्लीज़, I am sorry. इसकी पुश्त से घूम कर सामने आती वो बेरबतगी से कहती, फिर से लब काटने लगी। वो शदीद डिस्टर्ब हुआ था इसकी हरकत पर। इसके झुके सर को देखता वो अंगूठे से इसका लब आज़ाद कर गया। यूँ मत करें। वो झुक कर इसके लब के किनारे पर अपने लब रख गया। वो एक कदम पीछे हटी थी, जिस्म में जैसे करंट सा दौड़ गया था। मेरे सामने खड़ी ये लड़की तो कोई और ही लगती है। तुमने मेरी बीवी को देखा है कहीं? लगता है खो गई है। इसके छेड़ते अंदाज पर इसे पहली बार हंसी आई थी। मैं सोने लगी हूँ। एक नज़र इसे देखती वो बेड की जानिब बढ़ गई। मीर ने गहरी सांस लेते खुद का कंधा थपथपाया। हाँ सो जाते हैं, क्या पता फिर मेरा इरादा बदल जाए। वो भी अपनी साइड पर नीम दराज हो गया। रमल ने इसके कहे अल्फाज पर एक पल को आंखें मीची थी। ब्लैंकेट मुंह तक लेती वो फट से आंखें मूंद गई। दरवाजे पर खटका हुआ था तो वह कच्ची नींद से जाग गई। हरी आंखों में लाल डोरे नुमाया से थी। एक ही साइड लेटे रहने से इसके नेकलेस की चेन गर्दन के साइड पर गहरा निशान छोड़ गई थी। सीधी होकर बैठते इसने गर्दन पर हाथ रखा तो इसके लबों से बेसाख्ता आह निकली थी। हाथ में पंज उंगला, गले में नेकलेस, नाक में नथ और मांग में माथा पट्टी, कुछ भी तो नहीं उतारा था इसने। और उसी लिबास में वो नीम दराज कब सो गई इसे पता ही नहीं चला था। दोबारा खटका हुआ तो वो नीम ख्वाबदा आंखों से दरवाजे की सिमत देखती आहिस्ता से उठी। इसके जहन से निकल चुका था कि इसने दरवाज़ा खुद ही बंद किया था ताकि एसपी को तंग कर सके। खड़े होते वो ज़रा सा लड़खड़ाई थी। मुंह बनाती वो नीचे गिरते दुपट्टे की परवाह किए बगैर दरवाजे की जानिब बढ़ी। सुस्त रोई से दरवाज़ा खोलते वो सोई सोई आंखों से मासूमियत से इसे देखने लगी, जो एक हाथ इसकी पतली कमर में डालकर इसे अंदर धकेलता, दरवाज़ा बंद करके इसे दरवाजे से पिन करता इसके लबों को पुरशिद्दत गिरफ्त में ले गया। एक हाथ दरवाजे पर टिकाए, दूसरा हाथ इसकी कमर पर रखे, इसे दरवाजे से लगाए। वो लंबा चौड़ा वजूद इस पर कब्ज़ हो चुका था। गज़ल की नीम ख्वाबदा आंखें पूरी खुल गई। इसके ज़ोर से धकेलने पर इसकी कमर में दर्द सा उठा था। इसकी सांस अट, अटकने लगी थी तो इसने Hayan के सीने पर हाथ रखते इसे पीछे धकेलना चाहा, मगर वो टस से मस ना होता इसके लबों पर झुका जाने किस बात का बदला ले रहा था। गज़ल ने गुस्से से इसके बालों में हाथ डालते इसका सर बुलंद किया तो Hayan ने इसके लबों को आज़ाद करते इसकी आंखों में देखा। हरी कांच सी आंखों में सुर्ख डोरों के अलावा दबा दबा सा गुस्सा था।
आंखों से सफ़र करती इसकी काली आंखें बेहद सुर्ख होते लबों पर ठहरी थी। ऊपर वाले लब के हम पर मौजूद तिल पर इसकी निगाह ठहरी थी। इसके बेहद करीब इसकी गिरफ्त में गहरी गहरी सांस लेती, गुस्से से इसकी जानिब देखती, वो ये फरामोश कर बैठी कि वो बगैर दुपट्टे के है। इसका नाजुक दिलकश सरापा देखते Hayan की आंखों में खुमार उतरा था। तुम आखिर चाहते क्या हो? अगर मैं मर जाती? वो इस वक्त गुस्से के ज़ेर असर थी, वगरना इसकी खुमार ज़दा नज़रों और पुरहिदत गिरफ्त के असर से निगाहें तक उठाने के काबिल न रहती। तुम्हें चाहता हूँ इस वक्त, मुकम्मल, सिर्फ तुम्हें। इसके बहके लहजे पर ghazal ने हलक तर किया। इसे उम्मीद नहीं थी कि एसपी यूँ शिद्दतें लुटाने पर उतर आएगा। वो निकाह के बाद वक्त देने की बात पर यकीन नहीं रखता था। ये दूरियां बेमानी थी और वो भी खूब समझती इस रिश्ते के तकाज़ों को। तुम तुमने सिगरेट पिया है? अपनी सांसों में सिगरेट की महक शामिल होने के एहसास पर वो अचानक बोलती इसकी गिरफ्त से निकली थी। इसने दुपट्टे की तलाश में निगाहें कमरे में दौड़ाई थी। वो इसे ज़मीन पर गिरा नज़र आ गया। इससे पहले वो दुपट्टे तक पहुंचती, Hayan ने एक जुस्त में इस तक पहुंचते इसे मजबूत कसरती बाहों में उठाया था। सिगरेट वाली बात नज़रअंदाज करते उसने लबों को हरकत दी। मेरे सामने तुम्हें खुद को छुपाने की ज़रूरत नहीं है। इसके कान में झुककर सरगोशी करता वो बेड की जानिब बढ़ा। नरमी से इसे बेड पर बिठाती वो सीधा हुआ था। मेहरून कोट को स्टैंड पर लटकाते वो कबर्ड से इसका गिफ्ट निकालने के लिए आगे बढ़ा। सफ़ेद जिस्म से चिपकी शर्ट में इसका कसरती चौड़ा वजूद बेहद नुमायां हो रहा था, जिसे देखते वो खुद भी सिमटी थी। इसकी सरगोशी पर मुंतशिर हुई धड़कनें मामूल पर आने से गुरेज़ां थी। वो पलटकर मुस्कुराती नज़रों से इसे देखता इसके सामने आ बैठा। खूबसूरत पैकिंग में बॉक्स खोलते इसने सोने की पाजेब बाहर निकाली। वो यकटक इसे देखेगी जो इसके पैर से लहंगा हटाकर पिंडली तक सिरकाता इसके पैरों में पाजेब पहनाने लगा था। झुके सर के बाअस इसके घने स्याह बाल पेशानी पर बिखर गए थे। वो यकटक इसे देखेगी जिसके हर अंदाज में इज्जत और मोहब्बत झलकने लगी थी। मेरे दिल की दहलीज पर उतरने वाली पहली औरत हो तुम। तुम्हारे सिवा किसी को मैंने खास नज़र से नहीं देखा। तुम्हारा माजी क्या था इसकी मुझे परवाह नहीं, फ़कत इतना कहूँगा। पाजेब की हुक बंद करते वो इसका हाथ चेहरे के करीब लाता, मेहंदी की खुशबू सांसों में उतारता, आंखें मूंदे धीमी आवाज़ में कह रहा था। जब इसका हाथ आज़ाद करता, दूसरी नन्ही चौकोर डब्बी से नोज़ पिन निकालता, वो इसके करीब होता, इसकी नाक से नथ उतारने लगा, जिस पर वो बेसाख्ता आंखें मूंद गई। नोज़ पिन पहनाकर वो इसकी झुकी पलकों को करीब से देखता वही धीमे लहजे में गोया हुआ।
फ़कत इतना कहूँगा कि तुम वफ़ादार रहना, मैं ताबेदार रहूँगा। अल्फाज समातों में उतरते इस लड़की को सहर ज़दा कर गए थे। कब सुनी थी ये सरगोशियाँ, ये इज़्ज़त मोहब्बत की चाशनी, भीगे रफ्ता रफ्ता दिल को मोम करते अल्फाज। तुम मुझे ताउम्र वफ़ादार पाओगे। माजी की तलखियाँ समेट कर मोहब्बत के बदले में मोहब्बत लुटाने का हौसला है गज़ल में। वो आहिस्ता आहिस्ता इसका जेवर उतार रहा था। नेकलेस की हुक खोलते वो अफसोस से नाजुक सी गर्दन में नक्श हुए चेन के निशान को उंगली की पोर से सहलाने लगा था। वो गुमसुम बैठी नज़रें झुकाए हुए थी। दमकती रंगत में गुलाबियाँ सी घुलने लगी थी। इसके सुरख हुए कानों से आवेज़ें जुदा करता वो साइड टेबल पर रखकर इसकी जानिब फिर से मुतवज्जा हुआ। इसके गालों पर खिलते गुलाल ने Hayan Shah की धड़कनों को पहली बार मुंतशिर किया था। वो इससे शर्मा रही थी। ये एहसास ही बहुत दिलकश था, यानी इसका दिल भी जुड़ने लगा था इसके दिल से। तुमने कभी चाहा कोई तुम्हें यूं चाहे, तुम्हारी झुकी पलकों के साए में गर कर जाए, तुम्हारी शबनमी मुस्कुराहट की बरसात में भीग जाए, तुम्हारे पंखड़ी से लबों का जाम पीने से पहले ही होश खो जाए, तुम्हारी इन बल खाती जुल्फ़ों को संवारे, तुम्हें मोहब्बतों का एक नया जहां दिखाए। एक हाथ कॉलर पर रखकर पहला बटन खोलता वो दूसरे हाथ से इसे आहिस्ता से पीछे धकेलता, इस पर झुकता सरगोशियाँ करता जा रहा था। वो निचला लब दांतों तले दबाए आहिस्ता से झुकती बेड पर चित लेट गई। वो इससे कुछ फासले पर झुका इसके जवाब का मुंतज़िर था। इसकी नाक में चमकती लौंग को उंगली की पोर से छूता वो बेसाख्ता झुककर अपने लबों से छू गया। वो खुद में सिमटी थी, नज़रें झुकाए इसने नाजुक लबों को हरकत दी थी, जिनके हम पर चमकता दिल Hayan Shah को पागल करने की ताकत रखता था। मेरी ज़िंदगी में कोई था ही नहीं जो मुझे ऐसी ख्वाहिशात करने का हौसला बख्शता। मद्दम लहजे में कहती वो झुकी पलकें उठा गई। हरी कांच सी आंखें एक पल को काली गहरी आंखों से टकराई थी। मैं तुम्हें पूर पूर मोहब्बत में यूं भिगो दूंगा कि सारी तिश्नगी मिट जाएगी, तुम खुद पर इतराओगी। ghazal Hayan Shah ने अपना आप फ़कत तुम्हारे लिए वक्फ़ कर दिया है। वो हौले से मुस्कुराई थी। ज़िंदगी ने अगर बेहतर छीना था तो बेहतरीन अता किया कर दिया था। वो बेसाख्ता हाथ उठाकर इसकी बढ़ी हुई दाढ़ी पर रख गई। मैं मोहब्बत के दावे तो नहीं कर सकती, हाँ मगर एक इकरार कर सकती हूँ। तुम हंसते हुए अच्छे लगते हो। इसकी मूँछों के किनारे को ट्रेस करती वो शर्मगी मुस्कान लबों पर सजाती गालों पर पलकों की झालर गिरा गई। वो फ़िदा हुआ था इस अंदाज पर। महबूब की अदाएं यूं ही तो बेखुद नहीं करती, कुछ तो है जो सीगा राज में है।
मेरी हानी। झुककर वो इसका गाल नरमी से चूम गया। वो इसके गले में बाहें डाले अपना आप इसके हवाले कर गई थी, जो इसे कतरा कतरा मोहब्बत की बारिश में भिगो रहा था। अंदर का माहौल जज्बात की शिद्दत से महक रहा था, जबकि बाहर सर्द कहर बरसाती रात चांद की ठंडी चांदनी गिराती चार सौ फैले बदलियों के सुर्ख सरमई टुकड़ों को खुद में समेटती जा रही थी। वलीमे का फंक्शन भी बाखूबी अंजाम पा चुका था। एक थका देने वाले दिन के बाद रात भी पंख लगाकर उड़ती अगली सुबह को खुश आमदीद कहने लगी थी, लेकिन अरिश अब तक न लौटा था। शाहों के बंगले में माहौल संगीन था। अरशमा लाउंज के चक्कर लगाती इसे बार बार कॉल कर रही थी, लेकिन जवाब मौसूल नहीं हो रहा था। इससे कुछ फासले पर खड़े महबीर ने नज़र बचाते बदर को देखा, जो खुद भी सीने पर हाथ बांधे दीवार से कमर टिकाकर खड़ा इसकी यकीनी शामत के बारे में सोच रहा था। अस्सलाम वालेकुम। गला खनखारता वो सलाम करके अंदर आया। इसने आम से अंदाज में इन तीनों को देखते कमरे की जानिब कदम बढ़ाए, जब अरशमा को तेज़ आवाज़ पर इसके कदम थमे। कहाँ से आ रही हो तुम? वो इसके मुकाबिल आ खड़ी हुई, तीखी नज़रों से इसे देखने लगी। इसकी शहद रंग आंखों में ऐसा गुस्सा अरिश ने पहली बार देखा था। काम था कुछ? बेतासुर चेहरे से इन्हें देखता वो मुख्तसर बोला था। इसकी गहरी आंखें सुर्ख हो रही थी। वो दिन वो दो दिन से नहीं सोया था। सर था के दर्द से फटा जा रहा था। कमरे की दहलीज में खड़ी ईरा ने इसे तफक्कुर से देखा था। कौन से काम है तुम्हारे जो ख़त्म नहीं होते? जवाब दो। फैमिली से ज़्यादा ज़रूरी है? तुम्हारी बाई की शादी से ज़्यादा ज़रूरी थे? वो इसके हमेशा के लापरवाह अंदाज पर सुलग कर गोया हुई। अरिश ने लब भींचे थे। अरशमा, आप आराम से बात करें प्लीज़। हो सकता है वाकई। महबीर ने माहौल को हल्का करना चाहा जब वो बीच में इसकी बात काट गई। आज आप दरमियान में नहीं बोलेंगे महबीर। हाँ बोलो तुम, जवाब तो मुझे। महबीर को टोकती वो गुस्सीली नज़रों से अरिश को देखने लगी। जी ये काम हर चीज़ से ज़्यादा ज़रूरी था। ढका छुपा अंदाज, अलबत्ता लहजे में गुस्सा ज़ब्त करने का तासुर था। वो बेहद थका हुआ था, जहन पर बोझ था। मज़ीद अरशमा का तल्ख लहजा इसका दिमाग ख़राब कर रहा था। इसके इस जवाब को अरशमा ने बदतमीज़ी जाना था। ज़िंदगी में पहली बार इसका हाथ उठा था और पहली बार अरिश ने बेयकीनी से इन्हें देखा था। ईरा ने मुंह पर हाथ रखा था। वो ज़राअत से कमरे में हुई थी, जबकि बदर टेक छोड़ता यकदम सीधा हुआ। मामा काम डाउन प्लीज़। आगे बढ़कर इनके कंधे पर हाथ रखकर दबाव डालता वो अरिश से नज़रों में मिन्नत करने लगा कि वो खामोश रहे। महाबीर अलबत्ता शौक से अरशमा को देख रहा था, जो बेहद नरम तबीयत की मालिक थी, लेकिन आज वो ज़राअत से अरिश के करीब आया। तड़प कर इसने अरिश का सर चूमा।
इसके इस बेटे जैसा कोई था ही नहीं, हो ही नहीं सकता था। ये आपने क्या किया अर्शमा? आप जानती भी हैं आपने ज़्यादती की है। आपको जानना है ना कि वो क्यों अक्सर घर से गायब रहता है? मैं बताता हूँ आपको। वो अब चुप ना रह सका था। अरिश ने बेअख्तियार इनका बाजू थाम कर जैसे रोका था, लेकिन वो आज चुप रहता तो बड़ी ज़्यादती होती। ये आपका बेटा जानती है कौन है? इंटेलिजेंस ऑफिसर है। जो काम ये करता है ना, इस पर इसे पलकों पर बिठाना चाहिए। इसके लहजे में फ़ख्र नुमाया हुआ था। आपने इसे थप्पड़ मार दिया। अगर वो ना जाता तो जाने कितनी ज़िंदगियां ज़ाया हो जाती। बताए क्या इसकी शादी में शिरकत इन हज़ारों लोगों की ज़िंदगियों से ज़्यादा ज़रूरी थी? वो बगैर रुके कहता जा रहा था। अरिश सर झुकाए किसी मुजरिम की तरह खड़ा था, जैसे मामा को इस मुकाम तक लाने का ज़िम्मेदार भी वो खुद था। इनकी नम आँखें इसे बेचैन कर रही थी। बदर हैरत भरी नज़रों से अपने भाई को देख रहा था। वो इसे क्यों जान ना सका? शायद ये वो महसूस फासला था जो इसने सबसे बना रखा था। I am sorry मेरा बच्चा, मामा को माफ़ कर दो। वो आंसू बहाती इसके सामने हाथ जोड़ गई। अरिश ने तड़प कर इनके हाथ थामे थे। आप मुझे कैसा भी रखें मामा, मैं उफ तक नहीं करूँगा। एक माँ बाप हैं जिनके सामने अर्शमान कभी उफ नहीं करेगा। आपके हम पर बहुत एहसान है। आपका हक है मुझसे बाज़ परस करने का, हाथ उठाने का। आपको मैं कभी रोता हुआ नहीं देखना चाहता। ये मंज़र मुझे दुनिया की हर चीज़ से ज़्यादा दुख देगा। इन्हें साथ लगाता वो इनका सर चूम कर धीमे लहजे में कहता जा रहा था। महाबीर ने गहरी सांस लेती बदर को देखा, जो खुद भी धीमे से मुस्कुरा दिया था। मामा, मैं कुछ देर आराम करना चाहता हूँ। वो इनसे अलग होता इजाज़त तलब नज़रों से देखने लगा तो अर्श अर्शमा ने सर हिलाया। ठीक है, जाओ। वो अपने कमरे की जानिब बढ़ गया, जहाँ इसकी छोटी सी बीवी बेचैनी से टहल रही थी। इसे देखे भी तो कितना वक्त हो चुका था। वो ज़ेरे लब मुस्कुराता कमरे की जानिब बढ़ गया। और किसे मालूम थी ये बात? इसके जाने के बाद वो शाकी नज़र से अपने मिजाजी खुदा को देखने लगी। हम यूसुफ को। वो लब दबाकर इसके नाराज़ चेहरे को देखने लगा। अर्शमा की आंखों में खफ़गी मज़ीद नुमाया हुई। आज किस तरह आपने बात की है मुझसे, अब दोबारा कमरे में आने की ज़रूरत नहीं है। इसे वॉर्न करती वो पलट गई थी। बदर ने हंसी छुपाने के लिए रुख मोड़ लिया। यार, मैंने ऐसा भी क्या कर दिया? महाबीर बदर को देखकर दांत पीसता, लंबे डाक भरता इसके पीछे गया था। बदर सीटी की धुन बजाता अपने कमरे की जानिब चला गया, क्योंकि अभी सुबह का वक्त था तो यकीनन वो जंगली बिल्ली सो रही थी। इसे तंग करने का इरादा करते वो कदम बढ़ा गया। इसकी सरमई आंखों की चमक तेज़ हुई थी। कमरे की दहलीज से अंदर कदम रखते ही इसकी निगाहों ने ईरा को तलाशा, जो बैल्कनी के बंद दरवाजे के सामने खड़ी इसकी जानिब पुश्त किए हुए थी।
आहट पाकर वो पलटी थी। सुनहरे दिन की छन से पड़ती रोशनी इसके चेहरे को वाज़ेह कर रही थी। नीली आंखों में नरम तासुर लिए वो छोटे छोटे कदम लेती इसकी जानिब बढ़ने लगी, जो जैकेट उतार कर सोफे पर रखता पैरों को सफ़ेद जोगर से आज़ाद कर रहा था। ज़ेब तन किए सफ़ेद स्वेटर के बाजू कोहनियों तक मोड़कर वो थकन से गर्दन दाएं बाएं घुमाता बेड की जानिब बढ़ा। वो आहिस्ता से इसके सामने आ खड़ी हुई, जो बेड पर टांगे नीचे लटकाए बैठा जेब से वॉलेट और मोबाइल निकाल रहा था। इसे सामने पाकर वो हाथ रोक कर सर उठाता इसे देखने लगा। स्काई ब्लू शलवार कमीज़ में नेट का दुपट्टा सीने पर फैलाए लंबे भूरे बालों की रेशमी चोटी आगे को डाले वो इसके मुकाबिल खड़ी थी। नीली आंखों में नरम गरम सा तासुर लिए वो झुकी थी। इसकी पेशानी पर हाथ रखते ही इसे बुखार की हिद्दत महसूस हुई थी, जो इसके चेहरे पर तफक्कुर नुमाया कर गई। आपको तो बुखार हो रहा है, आप लेट जाएं, मैं मेडिसिन देती हूँ। वो मासूमियत से इसे देखती सीधी हुई। इस पर नज़रें टिकाए अरिश बिस्तर पर दराज हो गया। इसके जाने से कबल ही इसने ईरा की नाजुक कलाई थामी थी, जिस पर वो रुकती एक नज़र अपनी कलाई पर जबकि दूसरी नज़र इस पर डालती नीली आंखों में सवाल लिए इसकी जानिब देख रही थी। मैं खा चुका हूँ, तुम यहीं रहो। नींद से बोझल आंखें लिए वो धीमी आवाज़ में गोया हुआ था। वो सर हिलाती मुस्कुरा कर इसके बराबर बैठ गई। आप सच में इंटेलिजेंस ऑफिसर हैं? वो इसके गाल पर नज़रें जमाए जहन में खलबली मचाते सवाल को ज़ुबान पर ले आई। हम नींद से बोझल भारी लहजा, आपकी जॉब क्या है? अगला बेतुका सवाल, शोहर का ख्याल ना रखने वाली बीवियों को सज़ा देता हूँ। इसके जवाब पर वो सटपटा गई। फिर इसके गाल को देखती नरमी सी दो उंगलियों से छू गई। आपको थप्पड़ पड़ा, मुझे अच्छा नहीं लगा, दर्द हुआ होगा ना? वो झुककर इसके गाल को नरमी से चूम गई। वो मुस्कुराया था इसके अंदाज़े उल्फत पर। वो नीम दराज हुई तो अरिश ने इसके सीने पर सर रख दिया। इसकी नीम बोझल सी आंखें सुकून महसूस करते बंद हुई थी। वो शर्मगी मुस्कान लबों पर सजाती इसके गिर्द हसार कायम कर गई। कैसा मीठा एहसास था जो इस वक्त महसूस कर रही थी। आपको पता है, जब आप किसी बच्चे की तरह मुझसे लिपट जाते हैं तो मुझे आप पर बहुत प्यार आता है। इसकी बारी होती सांसों से इसके सोने का अंदाज़ा करती वो सरगोशी कर गई थी। इस बात से बेखबर कि हल्की हल्की सांसें लेते आंखें मूंदे पड़े अरीश के लब ज़रा से मुस्कुराहट में डले थे। ठीक है सर, हम अब निकलते हैं। चाय का कप मेज़ पर रखते वो नरमी से कहता उठ खड़ा हुआ। सफ़ेद पैंट शर्ट पर हल्का भूरा स्वेटर पहने, जिसके गले से शर्ट के कॉलर बाहर निकले हुए थे।
वो हमेशा की तरह हैंडसम लग रहा था। वो रमल को लेने आया था। कल वो यहाँ ठहर गई थी इनकी रस्म के मुताबिक, लेकिन मीर हासिल को बहुत काम करने होते थे, इसलिए इसके लिए रुकना मुमकिन ना था। इसने रमल की जानिब देखा तो वो एक मिनट कहकर कमरे की जानिब बढ़ गई। इसने जल्दी से पर्स में मोबाइल और अपने कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स रखे, जिसकी इसे बाद में ज़रूरत पड़ सकती थी। जॉब से पहले ही वो चार दिन की छुट्टियों पर रह चुकी थी, लिहाजा अब वापस कंटिन्यू करने का इरादा था। इसने यूं ही सरसरी नज़र खुद पर डाली। सफ़ेद रंग की शफून के शॉर्ट फ्रॉक और कैपरी में सफ़ेद शाल कंधों पर फैलाई, खुले स्याह रेशमी बालों में बहुत दिलकश लग रही थी। तंग आस्तीनों को ठीक करते वो पर्स का स्ट्रिप कंधे पर डालती बाहर आई, जहां वो सालिया से बगल गिर हो रहा था। मेरी बेटी का ख्याल रखना, सालिया ने कहती इसका कंधा थपथपाया था, जिस पर मीर ने सर को हम दिया। खुद से ज़्यादा इनका ख्याल रखूँगा। एक मुस्कुराती नज़र अपनी दिलरुबा पर डालकर वो मुशाइम के आगे सर झुका गया, जिस पर इसने प्यार से इसके सर पर हाथ रखा। खुश रहो। मीर के दिल में बेसाख्ता एक ख्याल आया जो वो ज़ुबान पर ले आया। आप बहुत यंग लगती हैं, दिल चाह रहा था आपकी तारीफ़ में कुछ कहूँ, लेकिन सर का ख्याल मुझे रोक देता है। सालिया को आंख बचा कर देखता वो महफूज सा मुस्कुरा दिया। रमल ने इसके अंदाज पर आंखें सुकेड़ी थी। बहुत बहुत है बरखुरदार, अपनी बीवी की तारीफ़ करने का परमिट बस मेरे पास है। नरम नरम मगर जताता लहजा था। इसकी मिशी थी, बस इसका हक था इसे सिरहाने का। मीर हासिल खुश दिली से मुस्कुराता रमल को आने का इशारा करता लॉन की तरफ खुलने वाले दरवाजे से बाहर निकल गया, जहां लंबी राहदारी बैरूनी दरवाजे से मिलती थी। मैं आप दोनों को बहुत मिस करूंगी। वो इसके जाने के बाद एक साथ दोनों के गले लगी थी। आंखों के सियाह कांच ज़रा से धुंधलाई थी, जिसे इसने कमाल महारत से छुपाया था। मेरा बच्चा, हम भी बहुत मिस करेंगे तुम्हें। रोज़ बात होगी ना, तुम परेशान मत होना। रमल ने इसे खुद में भींचा था, जबकि सालिया ने इसका सर चूमते इसके गिर्द हसार बांधा था। अरे भाई, क्यों परेशान होगी मेरी बेटी, बहुत बहादुर है। अगर कोई मसला हुआ भी तो इसका बाप है ना, पलक झपकने से पहले पहुंच जाऊंगा। वो पूरे दिल से मुस्कुराती इनसे अलग हुई। मैं चलती हूँ, मीर वेट कर रहा होगा। इजाज़त लेती वो बाहर चली आई। बैरूनी दरवाजे से बाहर कदम रखते ही वह सफ़ेद कार के साथ कमर टिकाए खड़ा नज़र आ गया। सुनहरी धूप की नरम गरम सी किरणों के हसार में खड़ा वो शाह शहजादा लग रहा था। शहद रंग आंखों की चमक हर चीज़ को मानत करती मालूम हो रही थी। वो सीने पर हाथ बांधती इसके पास चली आई। इब्राहिम और जनीशा से मिलने कुछ देर ही लगेगी।
बस वो दोनों इस वक्त शाह हाउस के लॉन में जी महफिल का हिस्सा बने हुए थे। रमल भी जा रही थी कि मीर लेने आ गया। अब वो चाह रही थी इनसे मिल आए, इसी बहाने बाकी सबको भी गुड बाय कह पाएगी। मीर ने सर को हम दिया। क्या मैं आपको इनकार कर सकता हूँ? गंभीर लहजे में कहता वो सीधा हुआ तो रमल ने मुस्कुराहट दबाई। वो अब कदरे बेहतर महसूस कर रही थी। पहली रात इसकी मौजूदगी में जिस कदर वो नर्वस हुई थी, इस लिहाज इस लिहाज से कदरे बेहतर थी। शायद अपनों में आकर इसका एतमाद वापस लौट आया था। हाँ, अपना तो अब वो भी था, लेकिन अपनाइत के इस रास्ते कुछ मुसाफत तय करनी थी। वो इसके साथ सामने बने बंगले के बड़े से गेट से अंदर दाखिल हुई, जहाँ मौजूद चौकीदार ने इन दोनों को सलाम किया था। वो इसे जवाब देते सीधा लॉन में चले आई, जहाँ अजब समा बंधा नज़र आ रहा था। लॉन के बीचों बीच सुनहरी धूप के बिल्कुल नीचे कालीन बिछाकर इस पर गाँव तकिए रखे हुए थे, जिनसे कमर टिकाए आरामदा हालत में बैठे वो सब खुश गप्पों में मसरूफ़ थे। इनके सामने चाय की केतली के साथ बड़ी सी डिश में स्नैक्स रखे थे। लॉन की फ़िज़ा में गुली गुलाब और मोतिये की महक और इसे सर्द मौसम में अचानक से उभर आते सूरज की नरम गरम सी किरणें जो जिस्म के साथ रूह तक को तरावत बख्श रही थी। वाह, खूब मज़े हो रहे हैं। वो मीर के साथ चलती इनके करीब ठहर गई। अरे माशाल्लाह, बड़े लोग आए हैं। इब्राहिम के साथ बैठी हल्के गुलाबी कैपरी शर्ट में शाल अच्छी तरह फैलाए जनीशा उठने लगी तो मीर ने बेसाख्ता इसे रोका था। अरे प्लीज़ आप बैठी रहें। रमल ने भी इसकी ताकीद करते जनीशा को आगे बढ़कर वापस बिठा दिया। वो खुश दिली से इसके गले लगी थी। अरे क्या हवा के घोड़े पर सवार हो, आओ बैठो, आप भी आ जाए मीर। इब्राहिम इनको बोले ना। इसने गिरे स्वेटर शर्ट में मलबूस इब्राहिम को साथ मिलाना चाहा। आओ मीर बैठो, रमल आ जाओ, इतनी जल्दी थोड़ी जाने देंगे। इसने हाथ बढ़ाकर मीर को बाजू से थामते साथ बैठने की जगह दी तो एक पल को सोचता बैठ गया। Hayan के साथ बैठी गज़ल ने केतली से चाय कप में उंडेलते साथ स्नैक्स Hayan को थमाए, जिसने इब्राहिम की तरफ बढ़ाए। मीर ने तकल्लुफ़ात परे करते चाय का कप थाम लिया। रमल भी अर्शिया बदर के साथ बैठ चुकी थी, जो नोक झोंक करने में लगे थे। ओहो मैचिंग अभी से? रमल ने चाय का घूंट भरते Hayan को छेड़ा, जिस पर वो मुस्कुरा दिया। इसने और गज़ल ने स्याह रंग के कपड़े ज़ेब तन कर रखे थे। Hayan स्याह टर्टल नेक स्वेटर और पैंट में किसी एक्शन मूवी का मगरूर सा हीरो लग रहा था।
ऐसी ही किलर लुक्स थी इसकी। और जब वो काली आंखें सुकेरता था तो गज़ब ढहाता था। वहीं गज़ल ने सियाह सर्दियों के स्टफ़ की स्टाइलिश सी घुटनों तक आती शर्ट के साथ कैपरी पहन रखी थी। शाल की बजाय इसने सियाह तंग बाजू का स्वेटर पहनकर दुपट्टा एक तरफ डालते महरून बालों का ढीला सा जूड़ा बना रखा था। हमें छोड़ो, अपना बताओ, एक ही रात में क्या जादू कर दिया शोहर साहब ने? वो बेधड़क लापरवाह अंदाज में बोला तो रमल के मुंह से चाय निकलते निकलते बची। वहीं मीर ने दिलचस्पी से इसे देखा था। बदर का कहका बुलंद हुआ। वहीं अर्शिया ने इसकी पुश्त पर हाथ जड़ते इसे घूरते मुस्कुराहट दबाई थी। जनीशा ने Hayan को घूरा जो कंधे उचकाता मुस्कुरा दिया। तुम छोड़ो इसे, ये बताओ मीर कैसा लगा तुम्हें? जनीशा के धीमे लहजे में कहने पर रमल ने रमल नरमी से मुस्कुराती इससे बातों में मशगूल हो गई। कुछ वक्त बाद मीर उठ खड़ा हुआ। अब चलते हैं, मुझे कुछ काम है। बाकी सब उठकर इन दोनों से बगलगीर हुए। फिर वो दोनों अंदर जाकर सलाम करते वापसी के लिए निकल गए।